Hello everyone, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा veer guardian के बारे में। दोस्तों ये exercise है जो कि होती है India और Japan के बीच में। आज की वीडियो में इस पूरी exercise के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और अभी ये रिसेंटली हमें देखने को भी मिली है, तो अभी ये न्यूज़ में थी इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो को और एक करके डिस्कस करते हैं इसके बारे में। पर बता दूं आपको, अनअकैडमी की पिछले दो सालों से परफॉर्मेंस बहुत अच्छी चल रही है। आप लोगों के लिए बारह जनवरी से आरंभ बैच चालू है, तो जो बच्चे दो हज़ार बाईस चौबीस का एग्जाम देने वाले हैं वो भी जाके एनरोल कर लीजिए। जीरो परसेंट की ई एम आई भी अवेलेबल है, इसका फ़ायदा उठाइए। टेस्ट सीरीज अवेलेबल है आप लोग के लिए और फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी आप लोग के लिए, जिसका आप लोग बेनिफिट ले सकते हैं। अभी जाके एनरोल कीजिए। और हमारा यहाँ पे अनअकैडमी सेंटर नया लॉन्च हो चुका है जो कि हुआ है ओल्ड राजेंद्र नगर के अंदर। आप लोग यहाँ पे जाइए और अभी यहाँ पे एडमिशन ओपन है दो हज़ार चौबीस की जो फाउंडेशन बैच है उसके लिए, तो आप लोग ऑफलाइन भी यहाँ पे क्लासेस ले सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं Indian Air Force ने यहाँ पे ट्वीट करके बताया है और ये बोला है कि आप कह सकते हैं जो Hyakuri एयरफोर्स बेस है, ओके, जो कि आप मान सकते हैं Japan में है, वहाँ पे एक मेडन exercise रहने वाली है जो कि है veer guardian 2023। और ये दोस्तों रहेगी आप कह सकते हैं फ्रॉम ट्वेल्व से लेकर 26 जैन तक। ओके, तो ये हमें देखने को मिली है। और हमारी जो यहाँ पे IF contingent है ये निकल चुकी है, मतलब कि आज के दिन ये निकल चुकी है। ये कल का ट्वीट है, आप देख सकते हैं, तो ये सात तारीख का ट्वीट है और ये आज निकल चुकी है बेसिकली, आज तो पहुंच गई होगी। ओके, यहाँ पे जो IF है इसकी तरफ से पार्टिसिपेट कर रहे हैं four Su-30 MKI, two C-17 Globemaster और एक IL-78 tanker. Okay, अब देखिए India और Japan के बीच में आप कह सकते हैं joint air exercise है, एयरफोर्स के बीच में रहने वाली है, बताया मैंने आपको, जिसके अंदर India की तरफ से Indian Air Force और Japan की तरफ से Japan Air Self Defence Force जो है ये पार्टिसिपेट करेगी। ये exercise यहाँ पे प्रमोट करने वाली है air defence cooperation between two countries, मतलब हमारे और Japan के बीच में जो air defence है उसको यहाँ कहीं ना कहीं इंप्रूव कर रही होगी। अब ये जो exercise है दोस्तों ये रहने वाली है Japan के Hyakuri एयरबेस में और ये रहेगी बारह जनवरी से लेकर छब्बीस जनवरी तक। जैसे बताया मैंने आपको, इंडियन contingent में दोस्तों पार्टिसिपेट कर रहे हैं आपके चार Su-30 MKI, दो C-17 और एक IL-78 seventy eight aircraft. Okay, वहीं बात करें हम लोग अगर Japan की तरफ से तो वहां पार्टिसिपेट कर रहे हैं चार F-2 और चार F-15। मैं बता दूं दोस्तों आप लोग को कि दोनों ही कंट्रीज एग्री हुई हैं कि ये यहाँ पे सेटअप करें अपने और स्टेप अप करें बायलैटरल डिफेंस cooperation को लेके और एंगेज करें अपने हमारे बीच की, मतलब हमारे Japan के बीच की military exercise को। ओके, ये सारी बातें हुई थी दोस्तों जब टू प्लस टू फॉरेन और डिफेंस मिनिस्ट्रियल मीटिंग हुई थी टोक्यो के अंदर सितंबर एट ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर, उस टाइम पे ये डिसाइड हो गया था। पहली यहाँ पे आपको यहाँ पे military exercise देखने को मिल रही है जो कि जॉइंट फाइटर जेट के साथ रहने वाले है, जिसके अंदर ड्रिल्स वगैरह रहेंगी और किस तरीके से हम दोनों ही तरफ के जो सिक्योरिटी cooperation है इन्हें ये दिखा रही होगी।
ये जो exercise दोस्तों ये बहुत बड़ा स्टेप है कि हम लोग यहाँ पे स्ट्रेटेजिक टाइज को यहाँ पे और डीप कर सकें, क्लोजर कर सकें अपने डिफेंस कॉर्पोरेशन को बिटवीन टू कंट्रीज। इसका इनॉग्रल यहाँ पे इंक्लूड रहने वाला है, काफ़ी सारे यहाँ पे एरियल कॉम्बैट के ड्रिल्स रहने वाले हैं जो कि हमारे और उनकी तरफ से दोनों की तरफ से करने करेंगे लोग। और इसके अंदर कई सारे multi domain air combat mission भी रहने वाले हैं। ओके, कई सारे अलग अलग इन्वायरमेंट में, जिससे कि हम लोग एक बेस्ट पॉसिबल जो प्रैक्टिस है, exercise है, ये कर सकें। जो veer guardian है दोस्तों मैं बता दूं ये फोर्टिफाई किया गया by the long standing bond of friendship हमारी और Japan के बीच में, और किस तरीके से हमारे जो डिफेंस cooperation है वो बढ़िया चल रहे हैं। इंपॉर्टेंट है, हमें ये पता होना चाहिए कि हम लोग अपने किस दोस्त के साथ यहाँ पे कौन कौन सी exercise कर रहे हैं। आप लोग बताइएगा कि हम लोग India जो है बेसिकली India यूएस के साथ और ऑस्ट्रेलिया के साथ कौन सी exercise करता है। आपको एक एक नाम बताना है कि India जो है वो यूएस के साथ एक exercise का नाम और एक ऑस्ट्रेलिया के साथ एक exercise का नाम, ये आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। आपकी इससे थोड़ी सी जो रिवीजन वाला काम है ये हो जाएगा। बस इतना ही होता है रिवीजन, आपको हल्की हल्की नॉलेज होनी चाहिए। ऐसा नहीं होता है you have to reopen your books and notes और फिर आप दोबारा पढ़िए, ऐसा नहीं। रिवीजन रिवीजन होते रहता है, मतलब बीच में आपने कुछ पढ़ लिया, आपको याद आ गया, तो ये रिवीजन का तरीका है एक तरीके से। ओके, आई होप कि आपको इस वीडियो से मदद मिली होगी, आपको कुछ अच्छा लगा होगा वीडियो में। शॉर्ट वीडियो थी पर इंपॉर्टेंट थी, इसलिए आप लोगों के लिए मैं ले आया। आज वीडियो दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.